विगत 5.5 वर्ष के दौरान उत्तर प्रदेश के अंदर कानून व्यवस्था को बेहतर बनाने, सुरक्षा की सुदृढ़ स्थिति बनाए रखने और 25 करोड़ लोगों के मन में सुरक्षा का भाव पैदा करने के साथ ही प्रदेश को दंगा मुक्त करने में भी अपना सराहनीय योगदान दिया है। उत्तर प्रदेश police बल में के प्रयासों से आज प्रदेश में संगठित अपराध पूरी तरह नियंत्रित हुआ है। प्रदेश विकास के पथ पर अग्रसर हुआ है। इस दौरान शासन ने भी police बल के भर्ती की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए उनके आधुनिकीकरण और प्रदेश के ट्रेनिंग की क्षमता को आगे बढ़ाने के लिए भी अनेक कदम उठाए हैं। police कार्मिकों के तमाम प्रकार की सुविधाओं को भी आगे बढ़ाने का कार्य किया गया। विगत 5.5 वर्ष के दौरान प्रदेश के अंदर विभिन्न पदों पर 1,60,000 से अधिक police के अलग अलग पदों पर भर्ती की प्रक्रिया पूरी की गई। प्रशिक्षण की क्षमता को प्रदेश के अंदर दोगुने से अधिक किया गया। police के आधुनिकीकरण की दिशा में भी अनेक कदम उठाए गए और police बल के अवस्थापना सुविधाओं के लिए भी प्रदेश के अंदर अनेक कदम उठाए गए। हर police लाइन में police कार्मिकों के लिए बैरक के निर्माण की कार्रवाई हो, नए थानों के गठन का हो, police के प्रदेश के अंदर SDRF, SSF के गठन की कार्रवाई हो, महिला कार्मिकों के police भर्ती के लिए 20% आरक्षण की व्यवस्था हो या प्रदेश के अंदर 3 महिला PSC की बटालियन के गठन की प्रक्रिया, ये सभी कार्य विगत 5.5 वर्ष के अंदर उत्तर प्रदेश police बल के लिए पुनर्गठन और उनके आधुनिकीकरण के क्रम में भी किया गया। हम लोगों ने अनेक कदम उठाए हैं शासन स्तर पर भी, आज उसके अच्छे परिणाम सामने आए हैं। आज भी हम लोगों ने जो बहुत दिनों से मांग थी, police कार्मिकों को 200 रुपये साइकिल भत्ता मिलता था, अब हम इसे 500 रुपये मोटरसाइकिल भत्ता के रूप में police के जवानों को उपलब्ध कराएंगे।
ई पेंशन की स्कीम लागू करने के साथ ही अन्य कार्रवाई को भी आगे बढ़ाने की भी आज घोषणा की गई है। मुझे पूरा विश्वास है कि देश का ये सबसे बड़ा सिविल police का बल देश के सबसे बड़े राज्य में कानून व्यवस्था की सुदृढ़ स्थिति को बनाए रखते हुए प्रदेश में कानून का राज को बनाए रखने में जो भूमिका उन्होंने अब तक निभाई है, इसको और मजबूती के साथ, पूरी प्रतिबद्धता के साथ निर्वहन करेंगे। मैं सभी उन police जवानों को जिन्होंने कर्तव्य पथ पर अपने आप को बलिदान किया है, प्रदेश शासन की ओर से विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ।
मुख्यमंत्री जी।